इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Saslic Foaming Face Wash मुहासे वल्गेरिस एक आम त्वचा की स्थिति है जो किशोरों में होती है, जब त्वचा के रोम तेल और मृत त्वचा कोशिकाओं से भर जाते हैं। Saslic में सैलिसिलिक एसिड होता है जो केराटोलाइटिक एजेंट नामक दवाओं के समूह से संबंधित होता है। इसका उपयोग अत्यधिक तैलीय त्वचा वाले रोगियों में मुहासे के प्रकोप के इलाज और रोकथाम के लिए किया जाता है। अधिकतम परिणामों के लिए इस दवा का उपयोग आपकी दैनिक सफाई दिनचर्या के हिस्से के रूप में किया जाना चाहिए। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, सैलिसिलिक एसिड एपिडर्मल कोशिकाओं को ढीला होने देता है और त्वचा के बंद रोमों को साफ करता है, जिससे मुहासे कम हो जाते हैं। दो, Saslic Face Wash में एक प्रतिशत सैलिसिलिक एसिड होता है। यह एक छीलने वाले एजेंट के रूप में कार्य करता है जो त्वचा की ऊपरी परत को हटाकर रोम छिद्रों को खोलने में मदद करता है जो बंद हो गए हैं और मुहासे पैदा कर रहे हैं। तीन, यह नई त्वचा कोशिकाओं के विकास में भी मदद करता है और त्वचा को तरोताजा और युवा लुक देता है। चार, तैलीय त्वचा वाले लोगों के लिए मुहासे के उपचार और रोकथाम के लिए Saslic Foaming Face Wash का उपयोग दैनिक सफाई दिनचर्या के हिस्से के रूप में किया जाना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें और हमारे चैनल को सपोर्ट करने के लिए नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबाकर नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।